हेलो दोस्तों, s.k Electronic's work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों कल के लिए सॉरी, मैं कल वीडियो नहीं डाल पाया, प्रॉब्लम हो गई थी कुछ। तो दोस्तों देखिए मेरे सामने आया है एलजी का टीवी। तो इसमें समस्या क्या है, इसमें लाइनिंग लाइनिंग आ रही है वाइट कलर की, तो साउंड मैक्स प्रो प्लस इस तरह से है कुछ ही कंपनी। तो जो भी है, जो दोस्तों पहले मैं आपको फॉल्ट दिखाता हूँ। देखिए इसमें पावर ऑन करता हूँ इसको, मैं जो चला के दिखाता हूँ आपको। देखिए इसमें वाइट स्क्रीन आ रही है और लाइनिंग लाइनिंग आ रही है, देख सकते हो आप जैसे इस तरह से। तो दोस्तों ये समस्या कैसे आती है, इसको कैसे ठीक करेंगे दोस्तों देख सकते हो कितनी इस तरह से कर रहा है ये, थोड़ा सा कैमरे की वजह से लग रहा है, पर लेकिन लाइनिंग जो है ये इसमें प्रॉब्लम है। ये इसमें ना तो कोई तस्वीर वगैरह है, बस इसमें यही आ रहा है ऑन करने के बाद। तो गाइस इसको कैसे रिपेयर करेंगे, कंप्लीट वीडियो को लास्ट तक देखना दोस्तों, तभी अच्छे समय वरना समझ में आने वाला नहीं है। तो इसको कर लेते हैं ऑफ, मैं पीछे की तरफ लेके चलता हूँ। पहले इसका आपको मॉडल नंबर दिखाता हूँ गाइस, क्योंकि गाइस मॉडल नंबर जो ओरिजिनल है, ओरिजिनल एलजी का टीवी है, इसलिए इस पर मॉडल नंबर है। अगर लोकल होता है इस पर कोई मॉडल नंबर नहीं होता। मॉडल नंबर है सी टी बीस डी तैंतीस ई, ये है गाइस इसका मॉडल नंबर। ठीक है गाइस, इसके पेच वगैरह खोल लेते हैं और इसको यहाँ पे हम बैक कवर बाहर निकाल लेते हैं, मतलब इसका बैक कवर खोल लेते हैं। देखते हैं समस्या कहाँ पे आई है, कैसे आई है, क्यों आई है, सभी चीज़ मैं आपको बताऊँगा, प्रॉपर करके दिखाऊँगा। ठीक, तो गाइस इसका बैक कवर रिमूव कर लेते हैं, पेज मैंने खोल लेते हैं। मैं सोचा इसके लिए वीडियो बना दूँ, क्योंकि ये समस्या आपके सामने भी देखने को मिल सकती है, क्योंकि ये ओरिजिनल एलजी का टीवी है, लोकल होता तो बात अलग थी। गाइस देखिए ये हमारा खोल लिया हमने टीवी। तो गाइस जब इस तरह की समस्या आए, लाइनिंग हरी लाइनिंग पे आए या सफ़ेद पे या काली पे, मतलब जो आपकी आरबीजी मतलब कलर है उस पर इस तरह से आपकी कलर वगैरह की समस्या है, तो गाइस यहाँ पे फॉल्ट होता है। पहले इसमें आप आईसी देखिए, आईसी लगी हुई है यहाँ पे आरजीबी कलर के लिए। तो गाइस इसमें यहाँ पे आईसी लगी हुई है, देखिए जिस आईसी का नंबर इकसठ जीरो सात। तो गाइस इसमें आरजीबी के लिए यही आईसी यूज़ की जाती है ज़्यादातर एलजी के टीवी में, लेकर चौदह इंची से उनतीस इंची तक के टीवी में। गाइस मैं दोबारा से ऑन करके दिखा देता हूँ, कभी आप सोचने लगो सर आपने करके रखा है, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि गाइस मैं बिल्कुल रियल वीडियो बनाता हूँ, बिल्कुल लाइव। देखिए गाइस अभी भी रेड इस तरह की आ रही है वाइट। गाइस सबसे पहले इसका समस्या में आपको करना क्या है, स्क्रीन आपको थोड़ी सी कम करके देख लेनी है ई एच टी से। गाइस देखिए मैं स्क्रीन कम करके देख रहा हूँ, फिर भी लाइनिंग आ रही है, पर लेकिन जो वाइट था थोड़ा सा नीला पड़ा है, पर है वही वही समस्या है। पर लेकिन गाइस ये ई एच टी की स्क्रीन बढ़ने की समस्या नहीं है। पहले पहला स्टेप है गाइस ये, मैं इसलिए बता रहा हूँ, पहला स्टेप ये करके देखो। तो गाइस यहाँ पे मेन बोर्ड में आपको बड़ा कुछ नहीं करना है, ये जो छोटा बोर्ड देख रहे हैं आप, ये जो लगा है बेस वाला, ये इसी में ही समस्या है। ये इसी की समस्या आती है अगर आपके हरे पे आए या नीले पे आए या रेड पे आए, तभी ये नीचे नहीं, क्योंकि गाइस ये नीचे नहीं, और ये सिर्फ जो फॉल्ट आता है इस वाले बोर्ड का आता है, कलर से रिलेटेड, नीचे ज़्यादा नहीं फॉल्ट आता। तो इसमें क्या करना है आपको, एक बार यहाँ पे पहले स्विच ऑफ कर लेना है इसको, पावर मेन लीड। तो ये जो बोर्ड है इसको बाहर निकालना है, मतलब इसमें से पिक्चर ट्यूब से में से बाहर निकाल लेना है एक बार। मैं आपको पहला स्टेप बताता हूँ इसमें करना क्या है। कैमरे को मैंने सेट किया, इसको आराम आराम से निकालना है गाइस, ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाना, हल्के हाथ से निकालना है।
तो गाइस देख सकते हो मैंने निकाल लिया है। इसके बाद पहला स्टेप इसमें करना क्या है, देखिए दोस्तों यहाँ आरजीबी के लिए तीन आए हुए होते हैं, यहाँ रेड कलर, ग्रीन कलर और हमारा ब्लू कलर। तो ये तीन वायर आए होते हैं। यहाँ से ड्राइव आती है आईसी से, और जो हमारे यहाँ पे 180 वोल्टेज मिलती है वो उसको एम्पलीफाई करके मतलब जो हमारे पिक्चर ट्यूब पे कलर बनाता है। तो करना क्या है गाइस, देखिए वहाँ पे तो हमें सीधी आईसी लगी है, यहाँ पे कोई ट्रांजिस्टर चेक नहीं कर सकते हम, क्योंकि यहाँ ट्रांजिस्टर लगे होते हैं छोटे। तो पहले टीवी को थोड़ा पीछे की तरफ कर लेता हूँ और मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ। देखिए गाइस यहाँ पे ये आर जी बी तीन कलर के ये आई हुई हैं यहाँ से ड्राइव। तो ये आती है हमारी, यहाँ पे देख सकते हैं जेनर डायोड लगे हैं चार। इन चारों जेनर डायोड को आपको वन बाय वन चेक करना है मल्टीमीटर से। ये आईसी बाद में चेक करनी है गाइस, ये चेक नहीं होगी आईसी, ये नो पिन की आईसी है, ये चेक नहीं हो सकती, इसको आपको बदलना ही होगा, समस्या फिर भी बनती है। तो पहले आपको ये जो जेनर डायोड देखने हैं, ये जेनर डायोड चारों के चारों में से एक भी ख़राब नहीं होना चाहिए। तो मैं इनको ज़रा टेस्ट करता हूँ, मल्टीमीटर लेके आता हूँ अपना। तो गाइस देखिए मल्टीमीटर को लगाना है आपको कंटिन्यूटी मोड पे, ठीक है। लगाने के बाद यहाँ पे आपको बजर मोड पे आने की, तो आपको वन बाय वन चेक करने हैं। दोस्तों थोड़ा सा कंफर्टेबल फील नहीं हो रहा, यहाँ पे इसे अच्छे से लगाता हूँ मैं थोड़ा सा। हाँ अब ये मीटर बिल्कुल सेट रखा गया है। देखिए अब कैमरा में थोड़ा बिल्कुल फोकस करूँगा, बिल्कुल पास ला के दिखाता हूँ गाइस थोड़ा सा कैमरा। या देखिए तो दोस्तों देखिए यहाँ पे पहला डायोड चेक करते हैं, पहला ये जेनर डायोड। देखिए कैमरा थोड़ा पास लाता हूँ जब भी आपको समझ में आएगा, दिखेगा भी सही। तो गाइस आपको बिल्कुल दिख रहा होगा। तो ये जो हमारे डायोड लगे हैं यानी कि जेनर डायोड जो है जिनर, तो इसको वन बाय वन चेक करना है। आपको एक तरफ से रीडिंग आएगी, एक तरफ से नहीं आएगी। तो अगर नहीं भी आ रही कोई दिक्कत नहीं है। तो अगर आपकी देखिए यहाँ पे शॉर्टिंग आती है, ओम्स सौ ओम्स से नीचे आते हैं। देखिए अभी तीन हमने चेक कर लिया, अब लास्ट वाला बचा है गाइस। तो गाइस देखिए लास्ट वाला अच्छे से लगाना है। देखिए गाइस यहाँ पे जीरो मतलब आठ नौ सात ये ओम्स आ रहे हैं। तो ये गाइस गलत है, ये रीडिंग हमारी गलत है। चार सौ पाँच सौ रीडिंग आती है उल्टी तरफ लगाने से, सीधी पे कोई रीडिंग नहीं। तो गाइस यहाँ पे हमारे इतने ओम्स शो कर रहा है और यहाँ पे बीप साउंड आ रहा है, शॉर्टिंग आ रही है। तो गाइस ये बोर्ड की वजह से भी आ सकता है, पर लेकिन ऐसा बोर्ड की वजह से नहीं आता इसमें। तो एक बार फिर भी हम इसे एक तरफ से रिमूव कर लेंगे। आपके लिए बता रहा हूँ कंफर्म करनी, मुझे तो पता है ऐसा ये नहीं होता। तो गाइस इस वाले जेनर डायोड को हम बाहर निकालते हैं। बाहर एक तो पहले एक लैग निकाल लेनी है आपको, आपकी संतुष्टि के लिए कह रहा हूँ मैं, वरना मुझे तो पता है कि ये शॉर्ट है, क्योंकि इसमें जो बोर्ड में लगा हुआ रहता है तब भी ये शॉर्टिंग नहीं दिखाएगा, क्योंकि इसलिए पता है मुझे। तो एक तरफ से लैग निकाल लेनी है आपको पहले, जब आप किसी भी चीज़ में चेक करें तो अगर एक तरफ से लैग निकाल पाए एक तरफ से बोर्ड में लगने देना है, फिर चेक करना है। देखिए गाइस अभी भी शॉर्टिंग दिखा रहा है। तो इसके हमें जेनर डायोड को बाहर निकाल लेना है। ये जेनर डायोड के दोस्तों मैं नंबर बताता हूँ, इकतालीस इकतालीस अड़तालीस होता है इसका नंबर। तो आप यहाँ पे मैक्सिमम सौ वोल्ट का होता है ये मैक्सिमम, तो यहाँ पे आप इकतालीस अड़तालीस के नाम से लगा सकते हो। तो या कोई भी आप पुराना आपके पास सी आर टी टी वी का बोर्ड पड़ा हो उसके बेस पे जो लगा होगा जेनर डायोड आप कोई सा भी उनमें से लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो गाइस ये हमने जेनर डायोड बिल्कुल बाहर निकाल लिया है, ठीक है। अब इसको ज़रा बाहर निकालने के बाद भी आपके मन की संतुष्टि के लिए मैं एक बार चेक करके दिखा देता हूँ। तो गाइस यहाँ पे देखिए मैं चेक कर रहा हूँ, ये देखिए अच्छे से लगाता हूँ, देखिए फुल शॉर्टिंग आ रही है इस पर। 400 प्लस में रीडिंग आनी चाहिए थी, पर इसमें बहुत ही कम है, यानी कि शॉर्टिंग में वाली रीडिंग है, बीप साउंड है। तो गाइस इसको बाहर निकाल कर फेंक देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों इसकी शॉर्ट होने का रीज़न होता है या तो हमारी यहाँ पे ओवर वोल्टेज बनी है या फिर हमारी आईसी है शॉर्ट है। तो करना क्या है, इस जेनर डायोड को पहले आपको दूसरा लगाना है। मेरे पास यहाँ पे सी आर टी टी वी की काफ़ी सारे बोर्ड पड़े हैं, मैं उसमें से निकाल लेता हूँ। देख मैं आपको दिखाना चाहता हूँ ज़रा एक बार। तो गाइस देखिए ये है, तो ये है, मैं यहाँ पे से एक डायोड निकाल लूँगा कोई सा भी, मतलब जीना डायोड निकाल लूँगा कोई सा भी एक, फिर मैं आपको ज़रा एक बार दिखा दूँगा। गाइस मैंने निकाल लिया है, मैं इसको लगाऊँगा। तो निकालने से पहले दोस्तों जब आप पुराना कोई भी निकालो तो उसे चेक कर लेना है, वैसे गाइस उसमें ठीक ही होगा, और फिर भी अपनी मन की संतुष्टि के लिए चेक करना होगा ज़रूरी, ठीक है। देखिए गाइस ये बिल्कुल रेडी है, कोई समस्या नहीं है, चालू है। क्योंकि गाइस यहाँ पे इस पर कभी कभी रीडिंग नहीं दिखाएगा, आप बेफिक्र रहिए, आप लगा दीजिए आँख मीच के, आप नया भी लगा सकते हो। तो गाइस नया निकालने मुझे आप अंदर जाना होगा, डिब्बी में रखी है वे, पर मेरे पास यहाँ पुराना भी नीचे पड़ा हुआ है तो मैंने पुराना लगा दिया, कोई दिक्कत नहीं है। जो चल गया वो नया, जो नहीं चला वो पुराना। इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट में गाइस यही होता है। तो गाइस इसको लगाते हैं थोड़ा सा, यहाँ पे सोल्डिंग इसकी हटा लेते हैं, जो इसके होल्स बने हुए हैं छोटे छोटे उसमें से। दोस्तों मैं इसलिए कहता हूँ वीडियो को लास्ट देखना है, क्योंकि आप देखिएगा मैंने पहला फॉल्ट क्लियर करा उसमें नहीं निकला, सेकंड क्लियर करता हूँ उसमें नहीं निकला, तो तीसरे में करता हूँ उसमें नहीं निकला, तो फाइनल हम इसे करके ही जाएंगे, ठीक। तो इसलिए कहता हूँ लास्ट तक देखो, आप यहीं पे वीडियो को छोड़ के चले जाओगे समझ में नहीं आएगा। तो इस डायोड को हम लगा लेते हैं दोस्तों, जिना डायोड को इसे अच्छे से लगा लेते हैं। याद रहेगा जिधर प्लस है, जिधर एक लाइनिंग बनी है उधर लाइनिंग बनानी है, मतलब जिधर डायोड पे लाइनिंग बनी है उधर ही डायोड के, मतलब जैसे उस पर सिंबल बना है इसी तरह से लगाना है। यहाँ पे वो आपको उल्टा नहीं लगाना, अगर आपका डायोड उल्टा लग गया तो प्रॉब्लम हो जाएगी। प्लीज़ यहाँ पे उल्टा ना लगाएं, जिधर डायरेक्शन बनी है उधर डायरेक्शन में लगाना है, प्लस का तरफ प्लस, माइनस की तरफ माइनस। तो इसकी गाइस यहाँ पे सोल्डिंग कर लेते हैं, फिर भी इसको चेक करते हैं। तो अगर गाइस यहाँ पे इसे करने के बाद भी हमारी यही समस्या आती है, अगर ये वाली आईसी हमारे इस वाले जेनर डायोड को बार बार शॉर्ट कर रही है, तो आईसी यानी कि जेनर डायोड अगर बार फिर से शॉर्ट हो रहा है चलाने के बाद, आप डाल दिया आपने, अगर फिर भी यही समस्या आ रही है तो आपको आईसी चेंज करनी ही होगी। तो गाइस इसको लगा लेते हूँ मैं पहले यहाँ पे, मैं कैमरा आपको दिखाया तो अच्छे से पकड़ के सीधे मैं थोड़ा कंफर्टेबल खड़े होकर अच्छे से लगा देता हूँ। तो गाइस देखिए मैंने यहाँ पे बेस को पिक्चर ट्यूब में लगा दिया है। अब ज़रा मैं आपको स्क्रीन के सामने लेके चलता हूँ और मैं एक बार ऑन करके ज़रा चेक करके दिखाता हूँ समस्या का समाधान हुआ है या नहीं हुआ है। नहीं हुआ तो फिर नेक्स्ट स्टेप क्या करना है वो समझाऊंगा, हो गया तो अच्छी बात है। तो गाइस देखिए अभी हमारी समस्या का समाधान नहीं हुआ, अभी बाकी सब वही का वही है। तो इसे बंद करते हैं। अब मैं नेक्स्ट स्टेप बताता हूँ आपको करना क्या है। तो गाइस नेक्स्ट स्टेप जाने से पहले याद रहे आपको फिर से चारों जेनर डायोड चेक करने हैं, क्योंकि गाइस अगर ये आईसी शॉर्ट होगी ना तो ये जेनर डायोड जो हमने अभी निकाला था वो फिर से शॉर्ट हो जाएगा। तो ये आईसी हमें अब चेंज करनी ही होगी और हमें आईसी और जेनर डायोड ये दोनों ही चेंज करने होंगे। चेंज करने से पहले एक बार मैं ज़रा आपको दिखाना चाहता हूँ, शायद ये शॉर्ट हो चुका होगा। तो इस आईसी को हमें गाइस निकाल देना होगा। तो पहले मैं आपको देखिएगा जेनर डायोड the guys एक बार चेक करके दिखाता हूँ, अगर शॉर्ट हो गया तो ठीक है निकाल देंगे, और नहीं हुआ तो कोई जब भी ठीक है। तो गाइस देख सकते हो वहाँ पे शॉर्टिंग आ चुकी है। तो इस जेनर डायोड को गाइस हम बाहर निकाल देंगे, अब नया लगाएंगे और उसके बाद ही हमें आईसी भी लगा देनी होगी, तो हमारा फॉल्ट क्लियर हो जाएगा। निन्यानवे पॉइंट नाइन परसेंट मुझे वो है कि ये हो जाएगा फॉल्ट, ये क्लियर होंगे, क्योंकि गाइस इसमें यही समस्या आती है। तो गाइस अब करके देखते हैं जो भी आपके सामने होगा। तो इस वाले जेनर डायोड को बाहर निकाल देना है हमें। इसको निकालने के बाद ये आईसी हमें लानी होगी। दोस्तों मेरे पास ये आईसी काफ़ी सारी हैं, ये आपको मार्केट में अवेलेबल मिल जाएंगी, काफ़ी आप मार्केट में से ले जा सकते हो या फ़ोटो खींच के ले जा सकते हो। तो ये ज़्यादा कुछ नहीं दोस्तों, कोड से आती है, जो ज़्यादा कोड नहीं मतलब नंबर से आती है, इकसठ जीरो सात, इकसठ जीरो आठ भी लग जाती है इसकी जगह। तो मैंने आपको बता दिया। तो इसकी आईसी की डिसोल्डिंग कर लेते हैं हम यहाँ से। दोस्तों मेरा जो सोल्डिंग पंप था वो रिल गया, मैं आपको दिखाता हूँ, आना चाहता हूँ बार बार, फिर भी नहीं दिखा पाता, सॉरी उसके लिए। तो गाइस हमने इसकी सोल्डिंग हटा ली है सभी। अब यहाँ पे आईसी को खोल लेते हैं। तो इसकी जो एक पेच लगा हुआ है हीट सिंक पे कसा हुआ है, इसको बाहर करते हैं अब। तो गाइस हमने यहाँ पे निकाल दी है आईसी। तो गाइस ये आईसी का नंबर मैंने आपको बता ही दिया था पहले, इकसठ जीरो चार टी डी ए इकसठ जीरो सात क्यू। तो ठीक है, हमने ये आईसी हटा देनी है। अब हमने, मैं आपको नई आईसी दिखाता हूँ ज़रा, मेरे पीछे ही रखी हुई है डिब्बी में अंदर। देखिए गाइस ये है नई आईसी। तो गाइस ये सेम बिल्कुल यही नंबर की आईसी। तो ठीक है गाइस, इस आईसी को हम लगाएंगे, पुराने वाली आईसी को एक तरफ रख देते हैं। ये आपको ज़्यादा कॉस्टली नहीं मिलेगी, आप मार्केट में जाइए ज़रा, मैं प्राइस नहीं बताऊंगा दोस्तों, सॉरी उसके लिए। आप ऑनलाइन चेक कर सकते हो, ऑनलाइन तो देखिए काफ़ी गाइस आपको बहुत ही महंगी मिलेगी। ये आपको ऑफलाइन ही लेनी है इलेक्ट्रॉनिक्स शॉप पे, जहाँ से आपको कंपोनेंट वगैरह मिलते हैं। पास में कोई टीवी वगैरह की हो वहाँ पे जाकर मिल जाएगी, नहीं तो पुराने बोर्ड से भी आप निकाल सकते हो। एलजी की टीवी में ज़्यादातर गाइस यही लगती हैं, चौदह इंची से लेकर उनतीस इंची तक की टीवी में। तो हाई तो हमने इस पर देखिए थोड़ा सा एक कंपाउंडर लगाया, उसके पेज टाइट कस देना अच्छे से। ठीक है गाइस, ये पेज हमने कस दिया।
दोस्तों हमारे चैनल पे अब मैं जल्दी ही लाइव आने वाला हूँ। मैं आपको सभी फेस स्कैम अपना फेस दिखाऊंगा, अपनी दुकान सारी दिखाऊंगा। दोस्तों मोदी नगर भी हमारी दुकान है, वहाँ पे हम बहुत ही कम जा रहे हैं अभी लॉकडाउन की वजह से समस्या बनी है। तो गाइस देखिए अब हम यहाँ पे जेनर डायोड लगा लेते हैं दूसरा, मैंने दूसरा लगाया गाइस ये। तो इसको सही डायरेक्शन में लगाना है, जिधर सीधा है वहाँ सीधा, और इसके नीचे की तरफ से पिन मोड़ के इस पर सोल्डिंग कर देंगे, अंदर की तरफ मोड़ के। ये थोड़ा सही से नहीं लग पा रहा, इसको बिल्कुल सेट करेंगे चिमटी से, बिल्कुल अच्छे मतलब सफाई के साथ काम करना है दोस्तों। इलेक्ट्रॉनिक्स का कोई भी काम हो सफाई के साथ करो, बिल्कुल अच्छे से, बिल्कुल रिलैक्स होकर बैठो, बहुत ही तसल्लीपूर्वक काम करो तो काम अच्छा होगा। आप फ्रेश मूड से नहीं बैठोगे तो काम अच्छा नहीं होगा। तो दोस्तों देखिए अब हमने यहाँ पे कर दिया। अब इसके टोटल हमें करनी है सोल्डिंग। सोल्डिंग में थोड़ी फास्ट फॉरवर्ड करता हूँ, आपका समय वेस्ट नहीं करूँगा। तो गाइस यहाँ पे सोल्डिंग कर लेते हैं वन बाई वन। तो गाइस सोल्डिंग कर लिया, इसके बाद थोड़ा सा इसे सफ़ा कर लेते हैं। इसके सोल्डिंग के बीच में कोई पिन टच ना हो, तो कोई भी पेस्ट वगैरह टच ना कर रखा हो। तो ठीक है गाइस, देखिए आईसी लग गई और जेनर डायोड लग गया, कंप्लीट ही हमारा बोर्ड हो गया। तो अब दोबारा चेक करते हैं हमारी प्रॉब्लम जो थी इसका समाधान हुआ क्या नहीं हुआ। तो गाइस मुझे निन्यानवे पॉइंट नाइन परसेंट है विश्वास कि ये काम हो गया, क्योंकि ये फॉल्ट मेरे सामने काफ़ी पहले भी बहुत ज़्यादा आ चुके थे, लेकिन मैं सोचा वीडियो बना दूँ मैं इसके ऊपर। तो आपका देखते हैं गाइस अब। तो गाइस इसको दोबारा ऑन करके देखते हैं, कैमरा मैं सामने ले जाता हूँ, चटकनी करता हूँ यहाँ पे ऑन। मैंने अभी सीरीज बोर्ड में नहीं लगा क्योंकि सप्लाई वाला फॉल्ट के लिए मैं सीरीज बोर्ड में लगाता हूँ, वरना वैसे फॉल्ट में सीरीज बोर्ड में काम नहीं करता। तो गाइस टीवी शायद ऑन हो रहा है धीरे धीरे। तो देखिए गाइस नीला पर्दा आ चुका है इस पर, यानी कि मेरा मानना तो यह है कि टीवी ऑन हो चुका है। फिर भी मैं आपको एक बार ऑडियो वीडियो चला के दिखा देता हूँ। गाइस इसमें नीला पर्दा आ चुका है, बिल्कुल ये मेरे कहने से तो ये बिल्कुल सही है मेरा मानना तो। फिर भी मैं आपको एक बार ऑडियो वीडियो पे इसको ज़रा चेक करके दिखाता हूँ। यहाँ पे मैं आर सी लीड लगाता हूँ। देखिए गाइस ये हरे वाली है मेरी नीचे वीडियो की, वीडियो वाली इसमें नीचे इन है और ऊपर वाली इसमें आउट है। तो ये ऑडियो ऑडियो की है लेफ़्ट राइट। तो गाइस अब मैं चलता हूँ स्क्रीन के सामने और इसको रिमोट से करता हूँ ए वी, क्योंकि गाइस जो एल जी के ओरिजिनल टीवी है ज़्यादातर ये रिमोट से ही ए वी होते हैं। तो गाइस ये है इसका रिमोट। मैं टीवी के फ्रंट पैनल पे जाता हूँ आगे की तरफ। तो गाइस नीचे सामान काफ़ी भरा हुआ है, इसलिए मैं थोड़ा चलने में समस्या बन रही है यहाँ पे। तो मैं इसे ए वी पे करता हूँ, फिर मैं आपको ज़रा दिखाता हूँ गाइस। तो गाइस देखिए मैंने ए वी पे किया और इसमें सब कुछ चल रहा है, बहुत अच्छे से स्क्रीन आ रही है, कलर वगैरह सब अच्छे आ रहे हैं। कैमरे में थोड़ा सही नहीं दिख पा रहा होगा पर गाइस बिल्कुल क्लियर है, नेचुरल कलर आए हैं, सब कुछ अच्छा है। तो गाइस हमारा टीवी ये ओके हो चुका है। इसमें यही समस्या थी, सिर्फ एक आईसी और एक हमारा जेनर डायोड, मतलब वही आपका ये दो फॉल्ट छोटे छोटे थे।
और हमारा फॉल्ट इसमें क्लियर हो चुका है। बंद करके मैं एक बार दोबारा से फिर से आपको चला के दिखाता हूँ। देखिए मैंने बंद किया तो ये वही टीवी मोड पे आ जाएगा दोस्तों, क्योंकि टीवी मोड पे आते हैं एलजी का। फिर इसको मैं एवी पे करता हूँ, फिर मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ। देखिए गाइस मैं इसको एवी मोड पे कर लेता हूँ ज़रा। तो मैं एवी मोड पे किया तो देखिए गाइस इसमें फिर से चलने लगा है, मतलब वही है, ओके हो चुका है हमारा टीवी। अब इसमें कुछ भी छेड़ने की ज़रूरत नहीं है, पेच लगाएंगे, कस्टमर को पैक करके दे देंगे। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बता के जाना। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों में शेयर करना, कुछ सीखने को मिला है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर सकते हो दोस्तों। हमारे चैनल पर आप नए हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो, आपने कर रखा तो बहुत अच्छी बात है। आज के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम दोस्तों। S.k_Electronic's work.